इसे हम हिंदी में पिता कहते हैं और english में इसे फादर कहते हैं। इसे हिंदी में माँ कहते हैं और इसे english में मदर कहते हैं। इसे हिंदी में पति कहते हैं और इसे english में हस्बैंड कहते हैं। इसे हिंदी में पत्नी कहते हैं और इसे english में वाइफ कहते हैं। इसे हिंदी में दादा या नाना कहते हैं और इसे english में ग्रैंडफादर कहते हैं। इसे हिंदी में दादी या नानी कहते हैं और इसे english में ग्रैंडमदर कहते हैं। इसे हिंदी में बेटा कहते हैं और इसे english में सन कहते हैं। इसे हिंदी में बेटी कहते हैं और इसे english में डॉटर कहते हैं। इसे हिंदी में भाई कहते हैं और इसे english में ब्रदर कहते हैं। इसे हिंदी में बहन कहते हैं और इसे english में सिस्टर कहते हैं। इसे हिंदी में ससुर कहते हैं और इसे english में फादर इन लॉ कहते हैं। इसे हिंदी में सास कहते हैं और इसे english में मदर इन लॉ कहते हैं। इसे हिंदी में दामाद कहते हैं और इसे english में सन इन लॉ कहते हैं। इसे हिंदी में बहू कहते हैं और इसे english में डॉटर इन लॉ कहते हैं। इन्हें हम हिंदी में भाभी, साली, देवरानी, जेठानी, ननंद कहते हैं और इन्हें english में सिस्टर इन लॉ कहते हैं। इन्हें हम हिंदी में साला, बहनोई, देवर, जेठ, साढ़ू कहते हैं और इन्हें english में ब्रदर इन लॉ कहते हैं। इन्हें हम हिंदी में माता पिता कहते हैं और english में पेरेंट्स कहते हैं। इन्हें हम हिंदी में अभिभावक कहते हैं और english में गार्डियन कहते हैं। इन्हें हम हिंदी में सौतेला पिता कहते हैं और इन्हें english में स्टेप फादर कहते हैं। इन्हें हम हिंदी में सौतेली माँ कहते हैं और इन्हें english में स्टेप मदर कहते हैं। इन्हें हम हिंदी में गोद लिया बेटा कहते हैं और इन्हें english में अडॉप्टेड सन कहते हैं। इन्हें हम हिंदी में गोद ली हुई बेटी कहते हैं और इन्हें english में अडॉप्टेड डॉटर कहते हैं। इन्हें हम हिंदी में सौतेली बहन कहते हैं और इन्हें english में स्टेप सिस्टर कहते हैं। इन्हें हम हिंदी में सौतेला भाई कहते हैं और इन्हें english में स्टेप ब्रदर कहते हैं।
इन्हें हम हिंदी में पोती या नवासी कहते हैं और इन्हें english में ग्रैंड डॉटर कहते हैं। इन्हें हम हिंदी में पोता या नवासा कहते हैं और इन्हें english में ग्रैंडसन कहते हैं। इन्हें हम हिंदी में बड़ा भाई कहते हैं और इन्हें english में एल्डर ब्रदर कहते हैं। इसे हम हिंदी में छोटा भाई कहते हैं और इन्हें english में यंगर ब्रदर कहते हैं। इन्हें हम हिंदी में परदादा या परनाना कहते हैं और इन्हें english में ग्रेट ग्रैंडफादर कहते हैं। इन्हें हम हिंदी में पड़पोती कहते हैं और इन्हें english में ग्रेट ग्रैंड डॉटर कहते हैं। इसे हम हिंदी में पड़पोता कहते हैं और इन्हें english में ग्रेट ग्रैंडसन कहते हैं। इन्हें हम हिंदी में पोते पोतियाँ कहते हैं और इन्हें english में ग्रेट ग्रैंड चिल्ड्रन कहते हैं। इन्हें हम हिंदी में मामा कहते हैं और इन्हें english में मैटरनल अंकल कहते हैं। इन्हें हम हिंदी में मामी कहते हैं और इन्हें english में मैटरनल आंटी कहते हैं। इसे हम हिंदी में मंगेतर कहते हैं और इन्हें english में फियांस कहते हैं। इसे हम हिंदी में मंगेतर कहते हैं और इन्हें english में फियांस कहते हैं। संबंधियों को english में Relation कहते हैं। संबंधी को english में रिलेटिव कहते हैं। इसे हम हिंदी में विधवा कहते हैं और इन्हें english में विडो कहते हैं। इसे हम हिंदी में वारिस कहते हैं और इन्हें english में हियर कहते हैं। इसे हम हिंदी में कुंवारा कहते हैं और इन्हें english में अनमैरिड कहते हैं। इसे हम हिंदी में शादीशुदा कहते हैं और इन्हें english में मैरिड कहते हैं। इसे हम हिंदी में प्रेमी कहते हैं और इन्हें english में लवर कहते हैं। इसे हम हिंदी में प्रेमिका कहते हैं और इन्हें english में बीलव्ड कहते हैं। इसे हम हिंदी में सगाई कहते हैं और इन्हें english में एंगेजमेंट कहते हैं। इसे हम हिंदी में तलाक कहते हैं और इन्हें english में डिवोर्स कहते हैं। इसे हम हिंदी में दोस्त कहते हैं और इन्हें english में फ्रेंड कहते हैं। इसे हम हिंदी में कक्षा के साथी कहते हैं और इन्हें english में क्लासमेट कहते हैं। इसे हम हिंदी में मकान मालिक कहते हैं और इन्हें english में लैंडलॉर्ड कहते हैं।
इसे हम हिंदी में किराएदार कहते हैं और इन्हें english में टीनेंट कहते हैं। इन्हें हम हिंदी में मेहमान कहते हैं और इन्हें english में गेस्ट कहते हैं। इन्हें हम हिंदी में पड़ोसी कहते हैं और इन्हें english में नेबर कहते हैं। इन्हें हम हिंदी में जान पहचान वाले कहते हैं और इन्हें english में एक्विनेंस कहते हैं।